इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएँगे गेहूँ की ए टू जेड संपूर्ण जानकारी, जैसे बुआई कौन सी खाद देनी चाहिए, उन्नत समय, खरपतवार की रोकथाम, ग्रोथ, बढ़वार, वृद्धि और इसके अलावा पीलापन यदि हो रहा है तो उसकी कैसे रोकथाम कर सकते हैं, लगने वाले कीट, फंगस, इसके अलावा बीज उपचार, उत्पादन, उपज, सिंचाई, खाद का शेड्यूल, स्प्रे शेड्यूल और कौन सी सावधानी रखनी चाहिए आपकी गेहूँ की फसल में अधिक उपज उत्पादन के लिए कब कौन सी खाद देनी चाहिए। इस अक्टूबर और नवंबर का महीना गेहूँ की खेती करने के लिए सबसे उपयुक्त समय है, यानी अक्टूबर के अंतिम सप्ताह से 15 नवंबर के आसपास अनुकूल समय रहता है गेहूँ की बुआई करने के लिए। किसान भाइयों, इसके अलावा बात करते हैं खेत तैयार। खेत तैयार आप गोबर की खाद को दो से तीन ट्राली गोबर की खाद को बिखेर कर हल्की गहरी जुताई कराइए और रोटोवेटर से खेत को समतल और मिट्टी को भुरभुरी करा लीजिए। इसके अलावा बात करते हैं उन्नत किस्मों के बारे में, तो अलग-अलग राज्य थोड़ा सा एरिया के हिसाब से, मिट्टी के हिसाब से, अर्ली फार्मिंग के हिसाब से, लेट फार्मिंग के हिसाब से भी वैरायटी अलग अलग। बात करते हैं प्रति एकड़ सीड्स, तो एक एकड़ में 50 किलोग्राम से लेके 60 किलोग्राम बीज पर्याप्त होता है एक एकड़ के लिए। कुछ वैरायटी होती हैं जो 50 किलोग्राम काफ़ी होता है एक एकड़ में, थोड़ा सा वैरायटी पर भी निर्भर करता है, लेकिन 50 से 60 किलोग्राम एक एकड़ के लिए काफ़ी होता है। और कई स्थानों में तो किसान भाई 70 किलोग्राम तक प्रति एकड़ की दर से बुआई करते हैं। बीज उपचार, बीज उपचार करने से अंकुरण सही होता है, स्वस्थ ग्रोथ होता है। तो गेहूँ की खेती में कम से कम लागत पर आप अधिक से अधिक मुनाफा कैसे ले सकते हैं। देखिए, बीज उपचार करें आप रिडोमिल गोल्ड फंगिसाइड से एक किलोग्राम बीजों को दो ग्राम रिडोमिल गोल्ड से बीजों को उपचारित आपको जरूर करना चाहिए। इसके अलावा किसान भाइयों बात करते हैं बुआई के समय खाद, जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। बुआई के समय आपको कौन-कौन सी खाद देनी है कृपया ध्यान से सुनिए। जब आप बुआई कर रहे हो तो डीएपी लगभग 30 किलोग्राम, इसके अलावा सिंगल सुपर फास्फेट 50 kilogram, MOP muriate of potash 20 kilogram और यूरिया 25 किलोग्राम, इन सभी को मिक्स करके बुआई के समय आप इस्तेमाल करना है, बुआई के समय यूज करना है। किसान भाइयों बात करते हैं डिस्टेंस, पौधे से पौधे की दूरी यानी सीड्स से सीड्स डिस्टेंस रखना है 4 से 5 सेंटीमीटर और लाइन से लाइन का डिस्टेंस रखना है 7 से 8 इंच और गहराई हमको करनी है लगभग 4 से 5 सेंटीमीटर गहरी हमको बुआई करनी चाहिए। इसके अलावा बात करते हैं बुआई की विधि, तो हाथ से भी बुआई करते हैं और सीडरल से भी बुआई की जाती है। तो आप सीडल से सीधी सबसे बेस्ट है बुआई करें। इसके अलावा बात करते हैं सिंचाई, तो गेहूँ की फसल पर पहली सिंचाई आपको बुआई से जस्ट बाद कर देना है और फिर 12 से 15 दिनों के अंतराल पर आप पंद्रह पंद्रह दिनों के अंतराल पर सिंचाई करना चाहिए। गेहूँ की फसल पर मिट्टी पर निर्भर करता है कितनी सिंचाई लगेंगी। नॉर्मली देखा जाए तो पाँच से छः सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है। किसान भाइयों, बात करते हैं खरपतवार नियंत्रण। तो बुआई के 24 घंटे के अंदर खाली खेत में ही आप पेंडामेथिलीन 30 परसेंट ई को एक लीटर 200 लीटर पानी में मिक्स करके स्प्रे कर खेत में। और यदि आप ऐसा नहीं कर पाए हैं तो बुआई के यदि खरपतवार उग रहे हैं तो बुआई के लगभग जब फसल 25 से 30 दिन की होती है तो आप खरपतवार नाशक जैसे यूपीएल कंपनी का बेस्ता खरपतवार नाशक को 160 ग्राम प्रति एकड़ की दर से स्प्रे कर सकते हैं। यूपीएल का बेस्टा या फिर जिसमें कॉम्बिनेशन है मेटासल्फ्यूरोन मिथाइल 20 परसेंट डब्ल्यू पी प्लस क्लोडिनोफॉप प्रोपरगाइल पंद्रह परसेंट। जिन खेतों में अधिक से अधिक मंडूसी यानी गुल्ली डंडा खरपतवार उगता है वहां बुआई के समय ही मोमूजी या फिर जेदवा खरपतवार नाशक का भी आप स्प्रे कर सकते हैं। यदि खेत में खरपतवार उग रहे हो तो ही स्प्रे करें, वरना कोई ज़रूरत नहीं है आपको खरपतवार नाशक स्प्रे करने की। इसके अलावा किसान भाइयों, बात करते हैं सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक खाद का शेड्यूल। तो पहली खाद बुआई से पहली खाद आपको देनी है जब आपकी फसल 25 से 30 दिन की होती है तो आपको 45 किलोग्राम यूरिया और उसके साथ 5 किलोग्राम माइक्रो न्यूट्रिएंट्स युक्त खाद को प्रति एकड़ जड़ों के पास देकर सिंचाई आपको कर देनी है, पहली खाद देनी है। दूसरी खाद दूसरी खाद जब बुआई से गेहूं की फसल 50 से 55 दिन की होती है तो एक बोरी यूरिया, इसके अलावा पाँच छः किलोग्राम इफ्को कंपनी की सागरिका दानेदार को इन दोनों को जड़ों के पास देकर सिंचाई कर दीजिए। इन दोनों डोज को आप दीजिए, बहुत ही बेहतरीन आपको रिजल्ट और परिणाम देखने के लिए मिलेंगे। किसान भाइयों, इसके अलावा बात करते हैं स्प्रे शेड्यूल। तो केवल गेहूं की फसल पर एक स्प्रे की ज़रूरत है। जैसे कीट आते हैं माहू, चेम्पा, और इसके अलावा फंगस आते हैं, रस्ट आता है, लूज स्मट्स आता है, कर्नल बंट आता है और पीला रतुआ और सकिंग पेस्ट जैसे रस चूसने वाले कीटों का भी प्रकोप देखने के लिए मिलता है। प्रोपिकोनोजोल 25 परसेंट ईसी को 200 ml और उसी के साथ आपको लेना है क्लोरपायरीफॉस 50 परसेंट प्लस साइपरमेथ्रिन 5 परसेंट ईसी को 350 ml, इन दोनों को मिक्स करके 150 लीटर पानी में मिक्स करके स्प्रे करना है। जब गेहूं की फसल 45 से 55 दिन के बीच की होती है तब आप स्प्रे कर सकते हैं। किसान भाइयों, बात करते हैं अगले टॉपिक के बारे में, पीजीआर यानी प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर। गेहूं में प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर क्यों स्प्रे करना चाहिए, क्यों ज़रूरी है? गेहूं की फसल पर प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर स्प्रे करने से गेहूं ज़रूरत से ज़्यादा हाइट नहीं होती है और गेहूं ना ही गिरती है और बालियों की लंबाई ठीक तरीके से होती है। तो उसके लिए सबसे बेस्ट है मैपिक्वाट क्लोराइड पाँच परसेंट को आप स्प्रे कर सकते हैं। बालियां निकलते समय आपको जैसे घरडा कंपनी का है 200 सौ 150 लीटर पानी पर आपको मिक्स करके स्प्रे कर देना है। अगर आप चाहते हैं कि जब बालियाँ आपकी निकल रही होती हैं तो आप मेपिक्वाइट क्लोराइड यानी घरड़ा की चमत्कार के साथ आप बी ट्वेंटी बोरॉन ट्वेंटी परसेंट को 100 ग्राम इन दोनों को मिक्स करके प्रति एकड़ 150 लीटर पानी में मिक्स करके स्प्रे आप कर सकते हैं। आइए जानते हैं गेहूं में पीलापन दूर करने के सरल उपाय। यदि जो हमने खाद का शेड्यूल बताया है और हमारे किसान भाई खाद देने के बाद भी पीलापन दूर नहीं होता है, गेहूं में पीलापन नज़र आता है, तो उसके लिए आप वाटर सेल्यूबल घुलनशील खाद एन पी के का स्प्रे कर सकते हैं। जब आपकी फसल लगभग चालीसवें दिन की होती है तो आप एन पी के उन्नीस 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 घुलनशील खाद 500 से 700 ग्राम प्रति एकड़ की दर से स्प्रे करना है। और जब आपकी फसल बालियां निकल रही होती हैं तब आप जीरो बावन चौंतीस को एक किलोग्राम एक एकड़ की दर से स्प्रे आप कर सकते हैं। यह ऑप्शनल है, यदि आप चाहें तो ही स्प्रे करें, वरना यदि पीलापन नहीं है तो कोई ज़रूरत नहीं है एन पी के स्प्रे करने की। बात करते हैं किसान भाइयों गेहूं का जीवन चक्र, तो यह वैरायटी पे निर्भर करता है कि कौन सी वैरायटी, कुछ अर्ली वैरायटी होती हैं, कुछ लेट वैरायटी होती हैं, लेकिन हाँ जीवन जो चक्र है लगभग चार महीने के आसपास हमारी गेहूं की फसल पककर तैयार हो जाती है। किसान भाइयों बात करते हैं उपज उत्पादन और प्रोडक्शन के बारे में। तो गेहूं का उपज उत्पादन अगर वैरायटी पर निर्भर करता है, मिट्टी पर निर्भर करता है और सिंचाई और खाद के डोज पर निर्भर करता है। 24 से 26 क्विंटल के आसपास प्रति एकड़ की दर से उत्पादन होता है और कई स्थानों पर लगभग 18, 19 और 20 क्विंटल की दर से उत्पादन होता है। तो कई इलाकों में लगभग 24 से 25 और 26 क्विंटल के आसपास प्रति एकड़ की दर से गेहूं का उत्पादन देखने के लिए मिलता है। बात कर लेते हैं खर्च
जैसे कि Ajeet की 108, 102 और 109 ये तीन वैरायटी आप लगा सकते हैं और ये चार पाँच पानी में आपकी किस्में तैयार हो जाती है और हाई यील्डिंग वैरायटी है, खाने में भी अच्छी है तो ये आप प्रिपेयर कर सकते हैं।
के अलावा ज़रूरत से ज़्यादा यूरिया का इस्तेमाल ना करें, यानी 50-60 दिन के बाद 60 दिन के बाद आप यूरिया नाइट्रोजन का प्रयोग ना करें। यदि नाइट्रोजन का प्रयोग आप 60 दिन के बाद करते हैं तो कई प्रकार के रोग और कई प्रकार के डिजीज़ आते हैं। समय पर ही बुआई करना चाहिए और एक एकड़ पर 50 से 60 किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से बुआई करना चाहिए। किसान भाइयों कुछ इस प्रकार यदि आप गेहूं की खेती करते हैं तो आपको उपज उत्पादन में काफ़ी बढ़ोतरी देखने के लिए मिल सकती है। उम्मीद है आपको हमारी यह वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। यदि आप चाहते हैं कि और भी अन्य फसलों की जानकारी इसी प्रकार हम तक पहुंचे तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आप हमारे सेकंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिए। इंस्टाग्राम पर फॉलो करें और हमारे फेसबुक पेज को लाइक कर सकते हैं। मिलते हैं कुछ और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।